सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PJ LAKSHYA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले esic nursing officer भर्ती 2024 की जो है तैयारी अपन कर रहे थे। लगातार हमेशा आप 4 बजे जुड़ते हैं। आज से जो है इस क्लास को हमने, अ, जो है बहुत सारे लोगों को कमेंट्स की आ रहे थे, इसकी वजह से 2 बजे कर दिया। अब हमेशा टाइम जो है वो 2 बजे रहेगा। तो, अ, जो है आप रोज़ दोपहर 2 बजे जुड़े हमारे साथ। esic nursing officer भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। अब की बार ईएसआईसी पार। जी हाँ, क्लास नंबर 8 यानी कि 7 क्लासेज ऑलरेडी हमने डाल दी है। कैसा आएगा यूपी पीएससी, यूपीएससी, अ, ईएसआईसी का पेपर, और ये, अ, जो है विशेष करके हम ईएसआईसी डीएसएसबी के लिए क्लासेज लेके आ रहे हैं, लेकिन नॉर्सेट जीएमसीएच ऑल एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लासेज रहने वाली। आज पार्ट 8 अपन देख रहे हैं, उससे पहले 7 ऑलरेडी हमने डाल रखे हैं, तो आप जाकर हमारे यूट्यूब चैनल पर देख लें। इसके अलावा, अ, वहाँ पर जाएँ और प्लेलिस्ट में जो है हमने लिख रखा है esic nursing officer 2024 प्रिपरेशन, ठीक है। उस, अ, जो है, अ, प्लेलिस्ट में पूरी पूरी क्लासेज है, तो आप जाकर जरूर देख लें, ठीक है, जिससे कि आपको समझ में आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपन डील करने वाले हैं और इस बार जो है 95% क्वेश्चन तक जो है सही करने का हमारा वादा है। तो आप लगातार जुड़ें, आपका डेडिकेशन और आपका जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट करना ही हमारे लिए जो है एनर्जी का काम करता है और आपके लिए जो है ये सिलेक्शन की ओर आपको लेके जाएगा। आज पेपर जो है वो अपन ने लिया है 2016 का, कैसा पेपर आता है उस हिसाब से आपको पता चलेगा। 2019 के सेकंड और थर्ड शिफ्ट के पेपर जो है अपने सॉल्व, अ, सॉल्व करवा दिए हैं, जो कि पीडीएफ अपने telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES में दे दी। आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या फिर टेलीग्राम पे जाएं, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन करें। जी हाँ, आज जो है अपन, अ, 2016 का जो है सेकंड शिफ्ट का पेपर शुरुआत कर रहे हैं, तो आज पूरा पेपर देखेंगे अपन। आप जो है जुड़े, पूरा वीडियो ज़रूर देखें। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर ले नए हैं तो आपको 2 बजे हमेशा जुड़ना है। आप जो है टाइमिंग चेंज कर दिया है। इसके अलावा, अ, वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा करना है, जिससे कि उन लोगों को भी फ़ायदा होए। और अब जब लाइव क्लास चल रही है तो आपको साथ ही साथ कमेंट करते जाना है, ठीक है। मैं आपको टाइम दूंगा, उस हिसाब से आपको कमेंट करते जाना है। इसके अलावा आप जो है हमारे, अ, हमें फेसबुक से हमसे जुड़ पा सकते हैं अभी, तो फेसबुक पेज पर PJ LAKSHYA CLASSES नाम है हमारा, तो आप जाएं फेसबुक पर PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके वहाँ पर फॉलो कर लें हमें। वहाँ पर आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ हमेशा मिलती रहेगी। तो आप जो चीज़ें यहाँ पर नहीं होगी वो वहाँ मिलेगी, और पीडीएफ वगैरह कोई भी न्यूज़ कटिंग वगैरह हुई तो वो आपको वहाँ पर फेसबुक पर मिल जाएगी। तो आप जाइए अभी जो है फेसबुक पर और PJ LAKSHYA CLASSES से सर्च करेंगे तो हमारा लोगो जो है यूट्यूब वाला सेम लोगो आएगा और वहाँ से आप फॉलो कर लें, ठीक है। चलिए अपन शुरू करते हैं। उससे पहले बता दूँ, एक बार आप शेयर कर दीजिएगा, फिर मैं पेपर लेके आ रहा हूँ आपके सामने। जी हाँ, सभी का वेलकम, जितने भी साथी जुड़े हैं फटाफट शेयर कर दीजिए एक बार। तो चलिए शुरू करते हैं पेपर को। आ, सिंपल क्वेश्चंस लेंगे शुरू शुरू में अपन, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बना रहे और साथ ही साथ आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जाना है लाइव चैट में भी, ठीक है। द एस ए नोड यानी sino atrial node is situated in, यानी कि एस ए नोड जो होता है हार्ट में वो कहाँ पर, अ, सिचुएटेड यानी कि स्थित होता है? Right atrium, right ventricle, left atrium या लेफ्ट वेंट्रिकल। फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एस ए नोड को जो है पेस मेकर ऑफ हार्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, पेस मेकर जो कि कंडक्शन सिस्टम को, अ, हैंडल करता है, पेस मेकर कहते हैं इसको।
बिल्कुल सभी के सही आंसर आने चाहिए। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी वेरी इजी क्वेश्चन है, पर एग्जामिनर का चहेता क्वेश्चन है, आता ही आता है, ठीक है। इतना हार्ड क्वेश्चन पेपर नहीं आता ई एस आई सी का, यूपीएससी करवा रहा है फिर भी तीस percent very very easy question आएंगे, वो क्वेश्चन अपन डील करेंगे हमेशा दो बजे क्लासेस में। इतने दिन चार बजे थी, सात के सात पार्ट आप जाकर देख लेना, आपको पूरी जानकारी समझ में आ जाएगी। सारे के सारे पार्ट देखोगे तभी मजा आएगा, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस के पेपर अपने सॉल्व कर लिए, अभी दो हज़ार सोलह का चल रहा है। बिल्कुल सभी के सही आंसर राइट एट्रियम, ठीक है। ऐसे नोट जो होता है वो राइट एट्रियम के वॉल पर स्थित होता है। Next question, hydroamnios is condition where is where there is excess volume of. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं जिनमें आपको जो है स्टार लगा रहा हूँ उन क्वेश्चन को आप जो है स्क्रीनशॉट ले लेना, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट छपेंगे ही छपेंगे, ठीक है। तो hydroamnios is condition where there is excess volume of, किस, अ, जो है फ्लूइड का एक्सेस वॉल्यूम होने पर अपन उसको पॉलीहाइड्रोएमनियोज या फिर हाइड्रोएमनियोज कहते हैं, ठीक है। थ्री स्टार क्वेश्चन है, एकदम बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। जितने भी साथी जुड़े एक बार फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका आंसर क्या जाना है, और वीडियो को लाइक और शेयर अभी से कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा फटाफट। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको यहाँ पर ऑल इंडिया की नर्सिंग जगत की सभी वैकेंसीज की अपडेट, नर्सिंग पैरामेडिकल कोई भी भर्ती आती है उनकी अपडेट सबसे पहले मिलती है। इसके साथ साथ जो है हम तैयारी भी आपको सभी एग्जाम्स की करवा रहे हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर, ए आंसर सही है। एमनियोटिक फ्लूइड जब एक्सेस हो जाता है उस कंडीशन को आप हाइड्रोएमनियोस कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन तो आजकल जो है बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। अभी सी एच ओ में भी पूछा गया था कि आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस जो है वो कहाँ पाई जाती है, किस में पाई जाती है। उसमें पूछा था कि, अ, जो आपके, अ, कौन सी जो है अभी जो, अ, पेपर आया था ना अपने राजस्थान सी एच ओ का, उसमें पूछा कि पेनक्रियाज में कौन सी जो है, अ, सेल पाई जाती है, वहाँ पर आइसलैंड लिखा था, कहीं आइसलेट लिखा था, तो आइसलेट सही था, ठीक है। और ये जो है आपके पेनक्रियाज में पाई जाती है। सभी के सही आंसर आ रहे हैं, वेरी वेरी इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको आप फाइव स्टार क्वेश्चन लगा दीजिएगा और एक बार फिर से जो है बहुत ही बढ़िया छपेगा क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट फाइव स्टार लगा दीजिएगा इसका। बिल्कुल एक बार क्लियरिटी आप जो है अपनी, कुछ लोग बोल रहे हैं क्लियर कम आ रहा है, तो क्लियरिटी यानी कि, आ, जो रिजोल्यूशन है उसको बढ़ा कर आप तीन सौ साठ से ज़्यादा चार सौ अस्सी में देखेंगे तो अच्छे से दिखेगा आपको। Taste sensation from posterior one third part of tongue is, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ये जो आपके टंग होती है इसके पीछे पोस्टीरियर यानी पीछे वाला जो वन थर्ड पार्ट है, एक बटा तीन पार्ट जो होता है उसमें किस टेस्ट का सेंसेशन होता है ये आपको नहीं बताना है, किसके द्वारा जो है वो टेस्ट सेंसेशन होता है ये आपको बताना है, कौन सी नर्व जो है वो वहाँ पर, आ, कंट्रोल का काम करती है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा देना इसको, बहुत बढ़िया। सभी लोग जितने भी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फटाफट से आंसर देते जाइएगा। साथ ही साथ आपका एक्टिवली पार्टिसिपेट करना ही जो है आपकी सफलता का सूत्र बनेगा। इस बार ई एस आई सी पार करके मानेंगे और ऐसे क्वेश्चन करवाएंगे कि इस बार ये क्लासेज जो है रेगुलरली दो बजे जो है, अ, जब तक एग्जाम होगा ई एस आई सी का तब तक चलेगी, ठीक है। बिल्कुल सही आंसर आ रहा है सभी के। ग्लोसोफेरेंजियल एन जो है वो, अ, posterior one third of tongue होता है उसको जो है सप्लाई करती है, नर्व सप्लाई करती है यहाँ पर ग्लोसोफेरेंजियल नर्व, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखना। The primary visual area is situated, ये भी जो है आपके थ्री स्टार क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। चारों ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ। प्राइमरी विजुअल एरिया कहाँ पाया जाता है, ठीक है, frontal lobe, temporal lobe, parietal lobe या ऑक्सीपिटल लोब। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, थ्री स्टार क्वेश्चन है, लगा दीजिएगा अभी से थ्री स्टार, ठीक है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, वेरी गुड, सभी के आंसर आने चाहिए तभी मजा आएगा।
बहुत बढ़िया, गुड, सही आंसर ऑक्सीपिटल लोब में पाया जाता है, प्राइमरी आपके प्राइमरी, अ, विजुअल एरिया, ठीक है, विजुअल एरिया जो होता है वो ऑक्सीपिटल में पाया जाता है। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं, एक बार दोबारा करना, थो-, थोड़े फास्ट चल रहे थे, देखा नहीं मैंने। बिल्कुल वेरी गुड। चलिए, the normal diameter of RBC, RBC का नॉर्मल डायमीटर क्या होता है, इसको भी आप जो है 2 स्टार क्वेश्चन मान के ही चलिएगा। और क्वेश्चन किसी न किसी शिफ्ट में, यानी कि अभी जो ई एस आई सी 2024 का पेपर होगा उसमें किसी न किसी पेपर में जो ये छपेगा ही छपेगा, ठीक है। या इसकी लाइफ स्पान पूछी जाती है आरबीसी की या डायमीटर, दो ही क्वेश्चन है फेमस आरबीसी से रिलेटेड। बहुत बढ़िया, इसमें जो है 6 से 8 होता है, लेकिन 6 से 7 मान कर सकते हैं, ठीक है। तो 6 से 7 जो है इसका माइक्रॉन डायमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी अभी जो है एनएचएम का जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था, 5 स्टार क्वेश्चन लगा दीजिएगा। The contractile protein in skeletal muscle, skeletal muscle में कौन सी प्रोटीन जो कॉन्ट्रैक्शन का काम करती है, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कहलाती है, एक्टिन, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन या फिर ट-, अ, टाइटिन। बहुत बढ़िया, जितने भी साथी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल नोटिफिकेशन आ रहा है उस पर क्लिक करके ऊपर ऑल पे दबा दो, जिससे नोटिफिकेशन ऑन हो जाएगा, जिससे कि कोई भी क्लासेज वगैरह होगी तो वो उसका नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाएगा। इसके अलावा जो है, अ, हमेशा जो है ऑल इंडिया की नर्सिंग जगत की हर एक वैकेंसी की अपडेट हम आपको सबसे पहले देते हैं। बस आप जो है फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें पाए, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। इसके अलावा हमेशा 2 बजे क्लास होगी तो आप उसमें भी जरूर जुड़े। हमारा जो फेसबुक पेज है PJ LAKSHYA CLASSES के नाम से, उस पर हमें जरूर फॉलो करें, जहां पर आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जानकारी मिलेगी, ठीक है। एक बार कहना है, दोबारा नहीं कहूँगा, लेकिन आप फेसबुक पेज को जो है जरूर फॉलो कर लें। इसका सही आंसर मायोसिन होता है, यहाँ पर जो है ट्रोपोमायोसिन दिया है तो ये भी सही आंसर है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्टेड प्रोटीन जो होती है वो होती है ट्रोपोमायोसिन। अगला क्वेश्चन भी very important, ptyalin is present, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। टाइलिन जो होता है एंजाइम वो किस में पाया जाता है? टाइलिन एक एंजाइम है तो ये किस में पाया जाता है? अ, saliva, gastric juice, pancreatic juice या बाइल। बाइल का सिक्रेशन जो है कौन करता है ये भी आप कमेंट बॉक्स में बता दो मुझे, फटाफट से बता दो सारे लोग जितने भी जुड़े। बहुत बढ़िया, टाइलिन एंजाइम जो होता है आपके, ये होता है सलाइवा नीलार में पाया जाता है। Next question, sinus bradycardia is seen in, very very important question है, 7 स्टार लगा दो, ठीक है। इसको क्वेश्चन आएगा 100% छपेगा, बस आप लोगों की तैयारी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यानी कि आप जो है आपका डेडिकेशन कितना है, आपकी मेहनत कितनी है, आपका जो है एक्टिवली पार्टिसिपेशन कितना है क्लासेज में, वही जो है आपके सिलेक्शन को तय करेगा, ठीक है। जितने भी साथी जुड़े हैं फटाफट से जो है एक बार वीडियो को लाइक शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। टेलीग्राम पर आपको पूरी पीडीएफ मिलेगी तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप टेलीग्राम पर जाए PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन करें। साइनस ब्रेडिकार्डिया किसमें पाया जाता है? हाइपरथायरॉयडिज्म, एंग्जाइटी, फीवर या एथलीट। बहुत बढ़िया, एथलीट्स में ये मुख्यतः पाया जाता है। जो भी हमारे एथलीट्स हैं उनमें जो है आपके साइनस ब्रेडिकार्डिया मुख्य कॉमन रूप से पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। द मैक्सिमम वैल्यू वॉल्यूम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका क्वेश्चन जो है पिछले पेपर में भी था 2019 वाले में, उसमें टाइडल वॉल्यूम का पूछा था, आज किसका पूछा है वो अपन देखते हैं। द मैक्सिमम वॉल्यूम, बहुत यानी मैक्सिमम जितना हो सकता है उतनी air that can be expired after maximal inspiratory effort, ठीक है। यानी कि आप खींच के, यानी कि मैक्सिमल एफर्ट के साथ इंस्पायरेशन करके उसको जो है मैक्सिमम कितना एक्सपायर कर सकते हैं हवा को, यानी कि जितना जोर से अपन खींच के कितना हवा निकाल सकते हैं, उस कंडीशन को क्या कहते हैं, ठीक है। तो टाइडल वॉल्यूम ये तो नॉर्मल रेस्पिरेशन में होता है। रेजिडुअल वॉल्यूम जो कि लंग्स में अपन मैक्सिमम जो एक्सपायरेटर कर एक्सपायरेशन करते हैं उसके बाद में पीछे जो बच जाती है उसको रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम अलग है और वाइटल कैपेसिटी यानी कि आप फोर्सफुल इंस्पायरेशन के बाद में कितना मैक्सिमम जो है एक्सपायरेशन कर सकते हैं, इसको अपन कहते हैं वाइटल कैपेसिटी, ठीक है। तो वाइटल कैपेसिटी पिछली बार टाइडल वॉल्यूम पूछा था 2019 में। Next question, question number 11, an individual has an maximum number of oocyte. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, फाइव स्टार क्वेश्चन, ठीक है, फाइव स्टार। एक महिला या इंडिविजुअल होता है उसमें मैक्सिमम ऊसाइट कब होते हैं, ठीक है, at twenty week of gestation, at birth, at by puberty या बाय मिडिल एज। यानी ऊसाइट की संख्या सबसे ज़्यादा कब होती है ये आपको पूछा गया है। बहुत बढ़िया, इसका आंसर जो सही देगा मैं मानूंगा कि हाँ वाकई पढ़ रहा है बंदा। फटाफट से दीजिए, मैं आपका नाम लेता हूँ फटाफट से। बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आने चाहिए, वेरी गुड। तो जो है आपकी मैक्सिमम ऊसाइट की संख्या जो होती है वो आपके ट्वेंटी वीक ऑफ गेस्टेशन में होती है। बर्थ के समय कम हो जाती है, घट जाती है और धीरे धीरे प्यूबर्टी तक कम आ जाती है, लिमिटेड मात्रा में आ जाती है। एक से दो मिलियन जो है आपके बर्थ के टाइम घट जाती है। तो ट्वेंटी वीक ऑफ गेस्टेशन पे ऊसाइट की संख्या सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह, एल एच सर्ज अकर, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, फाइव स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। एक बार फिर से बता दूं, एल एच सर्ज जो होता है वो कब आकर होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल के किस टाइम आकर होता है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। एल एच का मतलब ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन सर्ज जो है during ovulation, twenty four hour after ovulation, twenty four hours before ovulation या चार डे फोर डे आफ्टर ओवुलेशन। बहुत बढ़िया, मैं आपको बता दूं ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर जो है आपके twenty four hour before ovulation होगा, ठीक है। बिफोर वाला आपको याद रखना है, twenty four hour before ovulation L H surge जो है वो अकर होता है। बहुत बढ़िया, सभी का सही आंसर आनी चाहिए। वीडियो को लाइक शेयर कर दो एक बार फिर से, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हमें फेसबुक पर PJ LAKSHYA CLASSES के नाम से जो पेज है उस पर फॉलो कर लीजिएगा जल्दी से। मेजर कॉन्ट्रीब्यूटरी एमनियोटिक फ्लूइड, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। आज के क्वेश्चन थोड़े ईजी है पर है सारे के सारे फाइव स्टार, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। मेजर कंट्रीब्यूशन किसका होता है एमनियोटिक फ्लूइड में? एमनियोटिक फ्लूइड आप सभी को होता है, जब बच्चा माँ के वोम में होता है उसके सारा और जो फ्लूइड होता है, जो एक सैक में फ्लूइड भरा रहता है उसको एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं। उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा किसकी होती है, कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा किसका? मदर के प्लाज्मा का बिल्कुल नहीं, फीटल के प्लाज्मा, प्लाज्मा बाहर नहीं आएगा, गलत है। मदर के यूरिन का, मदर का यूरिन जो है वहाँ नहीं जाता है, लेकिन फीटल के यूरिन का जो है सबसे मैक्सिमम मात्रा रहती है आपके एमनियोटिक फ्लूइड में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हल्के में मत लेना, ठीक है। Next question, the average weight of human placenta, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं कह सकते लेकिन पूछा जाता है, तो आप बताइए इसका आंसर क्या होता है। Average weight of human placenta, placenta का जो है भार पूछा गया है, एवरेज वेट पूछा गया है, पाँच सौ ग्राम, हज़ार ग्राम, पंद्रह सौ ग्राम या दो हज़ार ग्राम। मैं एक इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन बता, पीपीएच जो होता है, पीपीएच कब कहते हैं? जब पाँच सौ एम एल से ज़्यादा जो है ब्लड लॉस होता है आफ्टर डिलीवरी, उसको पीपीएच कहते हैं एक नॉर्मल डिलीवरी में। लेकिन यदि सिजेरियन होता है, सिजेरियन डिलीवरी में एक हज़ार एम एल से ज़्यादा है जो ब्लड लॉस होता है उस टाइम उसको पीपीएच कहा जाता है। बिल्कुल आपको हिंट तो मिल गया हो, सही आंसर आ रहे हैं सभी के। प्लेसेंटा का भार जो होता है वो पाँच सौ ग्राम का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The appearance of Montgomery, Montgomery follicle during pregnancy occur. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, फाइव स्टार लगा दीजिएगा, ठीक है। मॉन्टगोमेट्री ट्यूबरकल्स जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, ये पूछा गया है। वेरी गुड, फेस पे, ब्रेस्ट पे, वेजाइना पे या सर्विक्स पे। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर दीजिए जितने भी साथी है एक बार। कुछ लोग जो है अभी तक नींद में है, पता नहीं कमेंट नहीं करें, कमेंट करो लगातार आप सारे लोग, बिल्कुल। तो ये जो है आपके मॉन्टगोमेट्री ट्यूबरकल्स होते हैं, ये आपके ब्रेस्ट पर पाए जाते हैं, ठीक है, ना कि फेस, वेजाइना, सर्विक्स इन पर नहीं, ब्रेस्ट पर पाए जाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बहुत बढ़िया। समझ में आ रहा है कि सारे साथी बताइए, यस या नो में उत्तर दीजिएगा फटाफट से। समझ में आ रहा है ना जो चीज़ें समझा रहा हूँ? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है आज के क्वेश्चन जितने भी है। धीरे धीरे अपन हार्ड क्वेश्चन की ओर चलेंगे, लेकिन अपन जो है तभी सिलेक्शन करवा पाएंगे जब अपन रेगुलरिटी मेंटेन करेंगे। बीच में वीडियो को छोड़ देना या पूरा वीडियो नहीं देखना या आज देखा कल नहीं देखना या पीछे वाली क्लासेज अभी तक नहीं देखी है, ये सारी चीज़ें जो है आपके कहीं ना कहीं सिलेक्शन के बीच में रोड़ा बनती है। तो आपको जो है लगातार रेगुलरिटी यानी कि कंटिन्यूस कंसिस्टेंसी जो है बरकरार रखनी है, ठीक है। Next question, corpus luteum secretes, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, थ्री स्टार क्वेश्चन, ठीक है। आज के सारे क्वेश्चन बढ़िया स्टार वाले हैं। तो कार्पस ल्यूटियम जो होता है वो क्या सीक्रेट करता है? एस्ट्रोजन बिल्कुल गलत है। ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन ये प्लेसेंटा का है। ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन ये भी एच सी जी कहते हैं जिसको अपन, इसको अपन प्रेगनेंसी हार्मोन भी कह सकते हैं। और ये जो है आपके प्लेसेंटा के द्वारा होता है, ना कि आ, इसके द्वारा कॉर्पस ल्यूटियम के द्वारा। लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन जो है यानी कि नॉर्मल प्रेगनेंसी को बनाए रखने के लिए प्रोजेस्ट्रॉन की जो आवश्यकता होती है वो पूरी होती है कॉर्पस ल्यूटियम के द्वारा। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह, the mother generally feels the active fetal movements first at. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आ, पहला जो एक्टिव फीटल मूवमेंट होता है उसको कहते हैं क्या? ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा हुआ है। तब तक आप बताइए, दस वीक, बारह वीक, चौदह वीक, सोलह वीक। पहला जो है फीटल मूवमेंट जिसको अपन क्विकनिंग कहते हैं, क्या कहते हैं? क्विकनिंग, ठीक है, याद रखना क्विकनिंग। ये क्विकनिंग जो है कब फील होती है? इसका जो आइडियल टाइम है सोलह से चौबीस वीक होता है। यहाँ पर स्टार्ट का पूछा नहीं, पहली बार फील कब होता है? तो पहली बार फील आपके जो होता है वो होता है सोलह वीक पे, ठीक है। तो डी आंसर एक करेक्ट आंसर, सभी के सही आंसर आ रहे हैं। समझ में आ रहा है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जैसे ही वीडियो खत्म होता है उसके बाद अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा ईमानदारी से। यदि आप शेयर करते हैं तो और एनर्जी के साथ और बढ़िया क्वेश्चन आपके लिए लेके आएंगे। Next question, all of the following parameters are used to assess progress of labour except. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ये भी जो है थ्री स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। आज के क्वेश्चन वाकई लाजवाब है। All of the following parameter are used to assess progress of labour. इनमें से जो है चार पैरामीटर दे रखे हैं, इनमें से कौन सा जो है वो प्रोग्रेस ऑफ लेबर के असेस में पैरामीटर नहीं है, बाकी तीन है। सर्वाइकल डायलेशन बिल्कुल प्रोग्रेस ऑफ लेबर को अपन इंडिकेट करता है। Descent of foetus in foetus का नीचे आना भी होता है। फीटल हार्ट रेट ये नहीं होती है और यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन तो होता ही होता है। तो इसका सही आंसर जो आपके जाने वाला है वो जाना है फीटल हार्ट रेट का जो है प्रोग्रेस ऑफ लेबर से कोई मतलब नहीं है, ये फीटल कंडीशन को दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, In a primigravida cervical dilation occurs at maximum rate of, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। प्रीमी ग्रेविडा का मतलब क्या होता है? पहली बार कोई प्रेग्नेंट लेडी जो है वो प्रेग्नेंट हुई है, उसके डिलीवरी के टाइम उसका सर्विक्स का जो डायलेशन है उसकी रेट मैक्सिमम यानी ज़्यादा से ज़्यादा कितनी हो सकती है, ठीक है, ये पूछा गया है। दो सेंटीमीटर पर घंटा, तीन सेंटीमीटर प्रति घंटा, चार सेंटीमीटर या पाँच सेंटीमीटर, बताइएगा फटाफट से। बहुत बढ़िया, सभी लोग जितने भी साथी जुड़े हैं वीडियो को लाइक शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, फटाफट से कमेंट देते रहो। बहुत बढ़िया, दो सेंटीमीटर ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो सकता है प्रीमी ग्रेविडा में? सिर्फ दो सेंटीमीटर ही हो सकता है। Next question, discharge of lochia occur during, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। लोचिया तीन प्रकार का होता है, पहली क्लास में मैंने बताया था आपको, जो जाकर देख लेना आप, पहली दूसरी जिसमें भी है, जितने भी साथी हैं उसमें मैंने बताया था कि आर एस ए और इनमें से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। रूब्रा, सिरोसा और एल्बा तीन प्रकार के होते हैं। एक्चुअली लोचिया क्या होता है, कब सीक्रेट होता है, ये पूछा गया है। मेंस्ट्रुएशन के टाइम बिल्कुल नहीं है, प्रेगनेंसी के टाइम ये भी नहीं है, परप्यूरियम के टाइम ये सही है, लैक्टेशन के टाइम नहीं होता है। यानी कि परप्यूरियम पीरियड जो होता है, पोस्ट डिलीवरी पीरियड होता है, उसमें जो भी वेजाइनल डिस्चार्ज आता है उसको अपन कहते हैं लोचिया, ठीक है। तीन प्रकार का होता है, कैसा होता है वो आप जाकर देख सकते हैं, अलग अलग सबके कैरेक्टरिस्टिक है, मैंने पुराने क्लासेज में पढ़ा रखा है, सात क्लासें हैं, वो सारी की सारी आप देख लेना। और हमारे फेसबुक पेज पर आप जरूर जुड़े, जहाँ पर बहुत ही जा-, शानदार जानदार आपको जो है जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो फेसबुक पेज का नाम PJ LAKSHYA CLASSES है, फेसबुक पे जाएँ, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके उसको फॉलो कर लें। If a woman does not nurse her child the menstrual flow will probably resume within, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। यदि कोई प्रेग्नेंट, सॉरी, कोई वुमेन है जिनके बच्चा जो हुआ था वो किसी कारण से उससे दूर हो गया, मतलब हो सकता है कि उसकी मृत्यु हो गई या मतलब वो उसकी देखभाल नहीं कर रही, नर्स नहीं कर रही है, तो जो है कितने टाइम बाद में जो है मेंस्ट्रुअल पीरियड यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वापस आ जाएगा, ऐसा पूछा गया। यदि वो ब्रेस्ट फीडिंग कराती है तो सिक्स मंथ लगते हैं इसमें, लेकिन, अ, यदि वो नर्स नहीं कर रही है यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग नहीं कर रही है, देखभाल नहीं कर, नर्स का मतलब ये देखभाल करना, तो देखभाल यदि नहीं कर रही है तो जो है आपके छः से आठ वीक में वापस मेंस्ट्रुअल फ्लो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो six to eight week, very very important question, याद रखना ये, ठीक है। The duration of normal puerperium is, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। परप्यूरियम पीरियड जो होता है यानी कि पोस्ट डिलीवरी का जो पीरियड होता है सिक्स वीक तक यानी बयालीस दिन तक के जो समय होता है उसको अपन परप्यूरियम कहते हैं, ठीक है। बयालीस दिन तक, इसको बयालीस दिन को अपन सिक्स वीक भी कह सकते हैं। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर है। फटाफट से एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमें Facebook PJ LAKSHYA CLASSES page पर जो है आप फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Next question, the most sensitive marker of predict preterm labour, बहुत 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 बढ़िया क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है और छपेगा, हंड्रेड परसेंट छपेगा ये यूपीएससी ईएसआईसी एग्जाम में, ठीक है। द मोस्ट सेंसिटिव मार्कर कौन सा है predict preterm labour, preterm labour के प्रेडिक्शन के लिए मोस्ट सेंसिटिव मार्कर कौन सा है? Serum ferritin, cervical length, fibronectin या फर्निंग टेस्ट। बहुत बढ़िया, फटाफट से बताइए कि कौन सा most sensitive marker of predict preterm labour. इसका जो सही आंसर देगा वो आगे मान लो कि बंदे ने पढ़ाई करी है यार, लगातार हमारे साथ जुड़ा है, उसका फायदा उसे हुआ है, ठीक है। फटाफट से बताइए। बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, गलत होता है तो कोई बात नहीं, आपको सिर्फ आंसर देना है, गलत होता है वो कहा है ना, करत करता अभ्यास के जड़मती हो तो सुजान, मतलब जो है अभ्यास करेंगे, लगातार हमारे साथ जुड़ेंगे तो एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में गलत नहीं होगा, ठीक है। इसका सही आंसर आपको याद रखना है, रट के रख लेना है, फाइब्रोनेक्टिन, ठीक है, फाइब्रोनेक्टिन इसका सी आंसर जो है वो बहुत ही सही आंसर है। प्रीटर्म लेबर के लिए अपन जो है फाइब्रोनेक्टिन को देखते हैं। Next question, the commonest vulvar disease in pregnancy, ये भी फाइव स्टार क्वेश्चन है, फाइव स्टार लगा दीजिएगा। इनमें जो है पूछा ये कॉमनेस्ट वल्वर डिजीज कौन सी होती है प्रेगनेंसी के टाइम, यानी कि प्रेगनेंसी, प्रेग्नेंट लेडी में कॉमनेस्ट वल्वर डिजीज कौन सी होती है, mitral incompetence, mitral stenosis, aortic stenosis या एओर्टिक इनकॉम्पिटेंस। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तो इसको जो है फाइव स्टार क्वेश्चन और याद रख लेना, मुख जबान याद रखना। अब मिट्रल स्टेनोसिस जो है मोस्ट कॉमन बीमारी होती है, वल्वर डिजीज होती है प्रेगनेंसी के टाइम। चलिए next question, labour is said to be percepted when the terminates in, यानी कि परसेप्टेड लेबर की परिभाषा यहाँ पर पूछी गई है। अपन जो है किसी भी लेबर को परसेप्टेड लेबर कब कहेंगे, जब less than one hour onset, यानी कि एक घंटे के अंदर अंदर उसका लेबर प्रोसेस पूरा हो जाए, दो घंटे के अंदर, तीन घंटे के अंदर या चार घंटे के अंदर। इसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल मैं आपका जो भी सही आंसर होगा उसका नाम भी लूँगा, तो कमेंट बॉक्स में बताएँ कि तीन घंटे से कम में यदि होता है उसको कहते हैं, चार में या एक में, दो में। परसेप्टेड लेबर किसको कहते हैं, ठीक है। परसेप्टेड लेबर का मतलब होता है कि जल्दी से होना, लेकिन वो कितना जल्दी होना वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना। वीडियो को लाइक शेयर कर दो, अभी वीडियो खत्म होने वाला तो आप शेयर करना दोस्तों के बाद ईमानदारी से सारे लोग। और मैं एम कर रहा हूँ तीन सौ लाइक, इस वीडियो पर तीन सौ लाइक आती है तो नेक्स्ट क्लास और एनर्जी के साथ आपके लिए लाएंगे। बस आपको हमेशा दो बजे जुड़ना है। अब चार बजे वाली क्लासेज जो है उसमें कुछ लोगों का कमेंट आई थी, कुछ वाकई दिक्कत थी उनको चार दो बजे जो है, तो इसलिए जो है आप सभी के कंफर्ट के लिए दो बजे हमने क्लास कर ली है। बस हमेशा दो बजे आप जुड़ें। इसके अलावा ऑल इंडिया की नर्सिंग जगत की सभी वैकेंसी, नर्सिंग और पैरामेडिकल कोई भर्ती आती है ऑल इंडिया में, चाहे स्टेट के हो, गवर्नमेंट की हो, केंद्र सरकार की किसी भी स्टेट की हो, तो उनकी न्यूज़ आपको सबसे पहले इसी चैनल पर मिलती है, आप टेंशन ना लें। इसके अलावा उनकी न्यूज़ जो है PJ LAKSHYA CLASSES के नाम से हमारा फेसबुक पेज है, उस पर मिलेगी, तो आप जाइएगा फेसबुक पर, हमें फॉलो करिएगा, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके उस पर फॉलो कर दीजिएगा पेज को। और कैसी लगी आज की क्लास बता दीजिएगा हमें एक शानदार कमेंट के साथ। जो भी शानदार कमेंट करेगा उसका पिन करेंगे हम कमेंट, और वो कमेंट जो है हमारे चैनल पे सबसे ऊपर देखेगा, तो आप जो है शानदार कमेंट करना, अपना भी जो है ऐसा नंबर आ जाए पिन में, ऐसा कमेंट आप ज़रूर करें। समझ में आया कि नहीं आया ये भी हमें बताएं। मिलते हैं क्लास के साथ कल दो बजे और, और किसी भर्ती की नई वीडियो के साथ जल्द। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।